So friends, आज की इस वीडियो में भी हम बात करेंगे एक ऐसी easy Fiverr Skill के बारे में जिसको आप competitively easily सीख सकते हैं और ना सिफ easily सीख सकते हैं, बलके आप इसको सीखने के बाद Fiverr पर sell भी कर सकते हैं, बहुत थोड़े से टाइम में आप अपनी freelancing स्टार्ट कर सकते हैं, online earning स्टार्ट क कर सकते हैं, मैं यह बिल्कुल नहीं कहूंगा friends के आज ही से आपकी online earning स्टार्ट हो जाएगी जैसे दूसरे वीडियो में आपको सुनने को मिलता है, लेकिन यह ऐसी Fiverr Skills में आप लोगों लेकर आता हूं अपने चैनल पर जिसको आप बहुत थोड़े से टाइम में सीख सकत करके आप अपनी gig create करें Fiverr पर और अपनी स्किल, अपनी services sell करें और online earning कर सकते हैं, बहुत थोड़ा time required है, बहुत ज्यादर आपको effort करनी नहीं पड़ेगी, तो बिन टाइम वेच की हम भढ़ते हैं अपने topic की तरफ, लेकिन अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइ करने क्योंकि इस चैनल पर मैं आप लोग लिए लेकर आता हूँ, ऐसी कोच money making videos, money making tips और ऐसी learning based videos जिसको आप easily सीख कर उससे freelancing आप अपनी कर सकते हैं, online earning स्टार्ट कर सकते हैं, तो time waste नहीं करते, बढ़ते हैं अपने topic की तरफ. हलो फ्रेंड्स, मैं हूँ महमत फर्रुख और आप देख रहे हैं मेरा और आपका ये चैनल क्रेटिफाइस Solutions और इस चैनल को जैसा आपको पता है कि मैं आप लोग लिए लेकर आता हूँ चैनल पर ऐसी money making tips और money making videos जिनको आप देखकर अपनी skills को grow कर सकते हैं, develop कर सकते हैं, और अपनी freelancing start कर सकते हैं, तो friends अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं चैनल, तो चैनल को सब्सक्राइब करके Creatify Solutions की family को join करने और हमारे साथ, यानि Creatify Solutions की साथ grow करें, तो बढ़ते हैं अपने laptop screen पर, और laptop screen पर मैं आपको चल के दिखाता हूँ कि वह ऐसी skill, जो easy Fiverr skill है, जिसके बारे मैं बात कर रहा था, वो क्या है, किस तरहा काम करती है, और उसको किस तरीके से आपने करना है, वो सब मैं आपको सिखा हूँगा, laptop की screen को चलते हैं, देखते हैं, So friends, पहले हम देख लेते हैं कि वो कौन सी Fiverr skill है, जिसको हम आज सीखने जा रहे है, easy Fiverr skill जिसके हम बात कर रहे थे, तो अगर हम उसको Fiverr पर ही देख लेते हैं, कि Fiverr पर क्या उसका scope है, क्या उसका competition है, तो वो basically skill जिसके मैं बात कर रहा था, वो है, skin retouch up की, ठीक है, तो बड़ा potential है, friends, इस skill को सीख लेते हैं, इस काम में potential है, यह आप देख सकते हैं कि skin retouch up भी होता है, यह skin touch up भी कह सकते हैं, यह different keywords है, देखें, इस keyword पर आपको सिफ 479 gigs available है, तो इसका मतलब यह होगा है, कि यह keyword अगर आप यह skill सीखते हैं, और Fiverr पर अपनी gig बनाते हैं, इस skill के लिए इसको sell करने के लिए, तो यह keyword, एक काफी potential keyword हो सकता है, आप लोगों के जिस पर से 479, जो आज की date पर जिस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ, 479 services available है, यानि के ज्यादा competition नहीं है, बलगे बहुत कम competition है, easily आपके gig rank हो सकती है, फर्स्ट पे और देखें, इस पर orders भी आ रहे हैं, इस keyword पर आप देखें, गेक्स को, 153 जनाब इसमें keywords आ चुके हैं, फ्रेंड्स तो एक बहुत जबर्दस keyword हो जाएगा, कि अगर आप इस skill को सीख कर practice करते हैं, और थोड़ा practice करने के बाद इसको 5-1 पर sell करने जाते हैं, तो बहुत ज्यादा useful है और बहुत ज्यादा chances हैं, आपके online earning immediately start होनेगे, तो इसको सीख लेते हैं, फ्रेंड्स, तो तो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अपने Photoshop की तरफ, Adobe Photoshop की तरफ के Adobe Photoshop में हम देखते हैं, कि किस तरीके से हम ये skill सीख सकते हैं, तो फ्रेंड्स ये एक sample image है, इसको हम अगर थोड़ा सा zoom करते हैं, तो इस पे फ्रेंड्स आप लोगों को ये नजर आ रहा होगा, कि ये इसकी skin पे क कुछ sports हैं, जैसे ये एक sport है, ये sport है, ये sport है, काफी जैसे एक normally जिसको हम कहते हैं, दाने हैं face पे, या कोई निशान सा रहे जाता है, skin पे, तो वो photography में भी बहुत ज़्यादा काम आती है, skill के किस तरीके से उसको, skin को touch up किया जाता है, और skin पे से ये दाग और ये sports remove किया जाते हैं, तो ऐसा आपके पास, अगर client आता है, Fiverr पर आप service sell करते हैं, तो ऐसी bulk में आपको images देगा, जिसके उपर आपने ज्यादा कुछ नहीं करना, बहुत से बहुत एक image पर पांच से 10 minute का काम है, 10 minute भी मैं ज्यादा बोलना हूं, आप 5 से 6 minute, 7 minute का काम है, आप एक image प करके उसको client को दे देंगे, और अपनी easily 5 to 10 dollars earning कर सकते हैं, इस खाम से, तो अब ये करना किस तरीके से, friends ये थे मैं बता रहा हूं, इसको इस image पर जैसे sports हैं, तो यहाँ पर एक हमारे पर Photoshop में, Adobe Photoshop के अंदर एक tool होता है, जिसको कहते है, spot healing brush, spot healing tool है, ये spot healing tool को हमने select करना है, ठीक है, select करने के बाद, जो भी ये spots आ रहे हैं, जैसे ये spot है, ये spot है, तो इस spot के ओपर जागे, आपने यूँ क्लिक करना है, तो ये देखें, यहाँ से spot साफ होते जा रहे हैं, ये देखें आप जैसे ये, ये साफ हो गया, for example, ये ये बड़ा clear, इसके spot बनावे है, इसक पर अगर मैं करता हूँ, देखें, ये clear हो गया, ये clear हो गया, ये spot है, ये clear हो गया, इस तरीके से मैं तो आपको ये roughly करके दिखा रहे हैं, जब आप client के लिए करेंगे, तो थोड़ा सा इसको ज्यादा zoom करके इसको गौर से देखकर इसको आप करेंगे, तो बहुत easily हो भी जाएगा, अब बहुत थोड़ी से टाइम में आप इसको सीख भी जाएंगे, थोड़ी सी प्रेक्टिस दरगार है, थोड़ी सी प्रेक्टिस आप कर लेंगे, इसको sell करना शुरू करें, और clients आपको यकीनन फाइवर पर order देंगे, ये competition बहुत कम है, मैंने जो keyword आपको बत तो friends, अगर आप लोग को इस वीडियो से कुछ भी फायदा हो और आप वीडियो आपको पसंद आई हो, तो comment section में जाकर एक अपने comment, आप मुझे comment करें और अपने comment से पहले एक hashtag यूज़ करेंगा, grow with creative solutions, जो हमारा ये channel है, grow with creative solutions का hashtag अपने comment से पहले, या comment के अंदर कहीं प पसंद आई, ये skill ऐसी है, आप लोग के समझ में यकीनन आई होगी, मैंने बहुत कोशिश किये कि आपको easy से easy करके मैं समझाओ, वैसे तो है ये easy काफी, लेकिन फिर भी मैं आपको ऐसे समझाओ, जैसे जिसको आप देखने के बाद यकीनन इस वीडियो को बोलेंगे, कि य जैसा मैंने वीडियो के स्टार्ट में बोला, चैनल को सब्सक्राइब करके जूड़ जाए क्रेटिफाइस सलूउशन की फैमिली के साथ, और ग्रो करें हमारे साथ, तो अगली वीडियो तक के लिए इजादत दीजिए, जब तक के लिए, अल्ला